हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिन्होंने जून 2022 का Exam दिया था और उस Exam में किसी भी स्टूडेंट्स की Back आई थी। अगर आपने भी जून 2022 का Exam दिया था और आपकी किसी भी Exam में Back आई है या आपने जून 2022 का Exam नहीं दिया था, आपने कोई भी पेपर स्किप कर दिया था, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखें और यदि अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके दिसंबर 2022 exam Form के बारे में। आपके Exam Form की जो लास्ट डेट है वो 15 नवंबर है विदाउट लेट फीस। तो अगर आपने भी अपना Exam Form नहीं भरा है, जो जो स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको Exam Form भरना है, अगर उन्होंने जनवरी 2022 सेशन में किसी भी ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लिया है, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने जुलाई 2022 सेशन में किसी भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लिया है, और कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी जून 2022 Exam में Back आई थी, यानी वो फेल हो गए थे या फिर उन्होंने Exam स्किप कर दिया था, तो वो सभी स्टूडेंट्स अभी दिसंबर 2022 का exam Form भर सकते हैं। अगर आपने भी अपना exam Form नहीं भरा है तो आगे आपको क्या करना है, तो आगे आपको ये exam Form भरना है दिसंबर 2022 का। यहाँ पर अगर आप ये exam Form नहीं भरते हैं तो आपके फिर Exam जो है अभी रह जाएंगे, फिर आपको आगे मौका दिया जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका कहना है कि अगर हम अभी दिसंबर में Exam ना दें तो इससे क्या होगा, इससे कोई प्रॉब्लम होगी। तो अगर अभी आप दिसंबर का Exam नहीं देते तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप जून 2023 का Exam भी दे सकते हैं। अगर आप अभी Exam देना चाहते हैं तो आपके पास 15 नवंबर तक का समय है। 15 नवंबर तक विदाउट लेट फीस अपना exam Form भर सकते हैं। इसके बाद 16 नवंबर से लेकर 25 नवंबर तक आप विद लेट फाइन ग्यारह सौ रुपये विद लेट फाइन अपना exam Form भर सकते हैं। तो अगर जिन भी स्टूडेंट्स का फाइनल ईयर है वो चाहते हैं कि उनका कोर्स जल्द से जल्द कंप्लीट हो जाए, तो आप 15 नवंबर तक अपना exam Form जल्द से जल्द भर दें, जिससे कि आपके दिसंबर में Exam हो जाए और आपका कोर्स कंप्लीट हो जाए। इसके बाद कुछ स्टूडेंट्स का कहना है कि हमारा रिजल्ट नहीं आया है तो हम क्या करें। तो जिन स्टूडेंट्स का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, तो जिन भी सब्जेक्ट का रिजल्ट आ गया है, अगर आपकी उन सब्जेक्ट में Back है तो आप उसका exam Form भर दें। और जिनका आपका रिजल्ट नहीं आया है, आपको लगता है कि इस पेपर में आपकी Back आ सकती है, तो आप उसका exam Form भर सकते हैं, नहीं तो आप उसका exam Form ना भरें, वो पेपर आप बाद में भी जून में भी दे सकते हैं। तो ऐसा आप कर सकते हैं, या फिर आप Exam Form भरना चाहते हैं तो भर दें, बाद में अगर आप पास हो जाते हैं तो उसके आपके दो सौ रुपये या जो भी सब्जेक्ट के आप पैसे भरेंगे वो वेस्ट हो जाएंगे, बाद में उसका Exam आपको देने नहीं जाना है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पंद्रह नवंबर से पहले जिन भी स्टूडेंट्स की Back आई है या वो फेल हैं या फिर उन्होंने Exam स्किप किया था, तो आप पंद्रह नवंबर से पहले ये काम जल्द से जल्द कर लें, क्योंकि लास्ट डेट में क्योंकि लास्ट डेट को वेबसाइट काम नहीं करती है। इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैसेज भी आता है कि Exam Form ओपन नहीं हो रहा है, तो आप जल्द से जल्द अपना Exam Form भर लें, जिससे कि आपको आगे कोई प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगी किन किन स्टूडेंट्स को Exam Form भरना है और पंद्रह नवंबर आपके Exam Form की लास्ट डेट है विदाउट लेट फीस। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।